तो कई बार हमारी नाक, नाक ही बता देती है कि हमारे कौन से ग्रह में खराबी है और इस नाक की कमजोरी की वज़े से हमारे जीवन में कहां कहां परेशानी आएंगी और ये परेशानिया कई बार बच्चे के कारण पिता भोगता है आपने देखा होगा कि बच्चा कई बार नाक बहने की परेशानी से कहीं नजला कहीं जुकाम इस तरह की परेशानी होती है और पिता को परेशानिया किस बात की आती है हो सकता है कि उसकी हेल्थ की प्रॉलम रहती हो काम काज ना चलता हो कहीं ना कहीं जीवन में उसके संघर्ष जादा हो पैसे की बचतना होती हो ये स परेशानिया इंसान के जीवन में तब आती है जब बच्चे की इस तरह से आपको कुछ ना कुछ कमजोरियां दिखाई देने शुरू हो जाए कि नाक बह रही है उसको नजला जुखाम रहता है अब देखिए इस परेशानी से तो बच्चा भी परेशान रहेगा क्योंकि नहीं बनती है एक तरफ तो यह परेशानी होगे कि बच्चा परेशान है पर बच्चे के कारण बच्चे की इस परेशानियों की निशानियों के कारण जो निशानिया आपको दिख रही है इससे आप यह भी अंदाजा लगा सकते हो कि इसका पिता भी कही ना कहीं परेशान पड़ेगी कि ये परेशानी क्यों आ रही है जब भी आपको मैं एक सिंपल सा एक लॉजिक बताता हूं कि जब भी किसी का ब्रस्पती कमजोर होता है तब ऐसे केस में उसको सांस की या नजले जुकाम की या किस्मत की या एजुकेशन की या जीवन में एक मिलने वाली सफलता कि कहीं न कहीं प्रावलम रहती है अब ऐसे केस में जब ब्रस्पती ये लक्षन दे रहा है कमजोरी के तो ब्रस्पती हमारे पिता को भी दर्शाता है हमारे बाप दादा को भी दर्शाता है अगर बच्चे की कुंडली का ब्रस्पती कमजोर है तो उसका पिता परेशानी म रहेगा क्योंकि ब्रस्पति उसका पिता भी है अब पिता कैसे उपाए करें क्या कारण है ऐसे कि हमें बच्चे की कुंडली के अनुसार ही उपाए करने हैं देखिए एक तो फैक्टर मैंने आपको यह बता दिया कि यह एक तरीका है कि ऐसे केस में पिता उपाय कर सकता है साथी साथ बच्चे के भी उपाय किये जाएंगे और दूसरा फैक्टर आता है बुद्ध के कारण जब भी कुंडली में बुद्ध दूसरे भाव का हो पांच में भाव का हो या नवे भाव का हो नौ नाइन्थ हाउस का हो तब ऐसे केस में भी पिता परेशानी में कहीं न कहीं रहता है और साथी साथ पित्तर रिंड पितर रिंड तो है ही एक ऐसा कि पिता बाप दादा हमारे बुज़ूर्गों तक परेशानिया कहीं न कहीं लेकर आता है जिवन में खुश्या नहीं आने देता अब हमें पिता के लिए उपाय करने हैं पिता को खुद को उपाय करने हैं बच्चे के लिए भी उपाय करने हैं बहुत ही सिंपल तरीके मैं आपको आप समझाने वाला हूँ पहला काम तो आप यह करिए कि बच्चे के पास एक ऐसा रुमाल दीजिए जो वाइट कलर का रुमाल हो और उसमें कहीं किनारे पे या सेंटर में कोई लाल मारकर से या लाल कड़ाई बुनाई करा कर उसका नाम लिख दीजिए या कोई डिजाइन बना दीजिए फूल पत्ती बना दीजिए कुछ पी बना दीजिए ऐसा रुमाल बच्चे के पास रहे और बच्चा अपनी नाक को साफ जरूर रखा करें नाक जितना साफ रहेगी उतना ही ब्रस्पती के फल उत्तम होंगे एक तरीका तो यह हो गया दूस बच्चे के स्टडी टेबल पर रख दो बच्चे के जहां पर उसका समान रहता है वहां रख दीजिए और दूसरी डिबिया पिता अपने पास रखे अपनी पॉकेट में रखे या अपनी जेब में रखे या फिर अपने बैग में रखे या ओफिस टेबल पर रखे कहीं प प्रस्पति के फल कैसे मजबूत होंगे जो शरीर में दुरबलता क्रेट हो गई है उसको दूर किया जाएगा केसर का सेवन करके बच्चे को दूद में कुछ मात्रा में केसर मिलाकर आप देते रहिए अब इसके साथ साथ पिता ने और क्या काम करने हैं पिता ने अब सबसे ज़रूरी काम करना है जो की है पित्र रिन का अगर मान लीजिए कुंडली में दो पांच नो बारा अगर भाव कहीं पर राहू शुक्र या बुद्ध से कहीं से प्रभावित हैं तो पिता या माता कोई भी जो उसका खून का संबंदी है वो पित्र रिन के उपाय करता रहे है देखिए पित्र रिन के उपाय बहुत थोड़े से टिपिकल हो जाते हैं पर आपको मैं सिंपल सा तरीका बता सकता हूं कि आप डेली का एक रुपया अपने घर में कोई डबा लगा लिजिए उसके अंदर डालते रहिए डेली का एक रुपया डालते रहिए 43 डेस तक य जितना लंबा आप करवाओगे उतना ही अच्छा होगा बच्चे के माथे ना भी और इस तरीके से गर्दन पर आप ये केसर का तिलक लगाते रहोगे तब भी ब्रस्पति के फल अच्छे होंगे और बाकी जो पिता ने उपाय करने हैं और बड़े बुजर्गों का आधर क करवा लिजे पर ये करवाना जरूरी है जब तक बच्चे की नाक नहीं सही होगी तब तक पिता सही नहीं हो पाएगा क्योंकि यही आपके जीवन में खराबियां पैदा कर रही है और लक्षन भी आपको दे रही है पर यह जाने अंजाने में इसे इग्नोर कर देते हैं हम सिरफ बच्चे की परेशानी तक ही फोकस रहते हैं पर हमें आगे तक किसे कनेक्शन जोड़ना होता है जो कि आज आज आप जान चुके हो कि ब्रस्पती खराब तो आगे पिता बाप दादा परेशानियां रहती ही रहती है तो दोस्तों आप लोगों को यह जानकारी जरू नई वीडियों फिर मिलेंगे तब तक के लिए अपने सुभाश भाई को आगे दीजिए नमस्कार